हेलो फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि आखिर रियाज करने के पाथ गला खराब होने पर क्या करे यह कैसे ठीक होगा इन्हें ठीक करने के क्या उपाएं तो चलिए देखते हैं इनकी पीछे क्या राज है और यह कैसे ठीक होगा दोस्तों अक्सर ऐसा देखा गया है कि जादा रियाज करने पर कभी-कभी गला खराब हो जाता है कभी-कभी अधिक रियाज के बार गला फंस जाता है तो ऐसे वक्त में अपने गले को आराम देने की जोरत है थोड़ा गर्म पाने पीजिए गर्म भाफ लिजिए और गले को आराम दीजिए फिर जब गला ठीक हो जाए तब रियाज सुरू कर सकते हैं एसे में आपके गले को भी आराम मिलेगा और आपका गला साफ रहेगा और आप लंबे समय तक अपने गायकी कर सकते हैं और सबसे महतुन बात यह है कि रियाज सही डंग से होना चाहिए गलत तरीके से रियाज करने पर भी गले में फर्क पड़ता है अगर आप ज़्यादा जोर से रियाज करते हैं अगर आप ज़्यादा जोर से बहुत ज़्यादा जोर से बाते करते हैं तो भी गला पे फर्क पड़ेगा तो अपने गले को थोड़ा संभाल कर ही रखें थोड़ा संभाल कर ही चलना सीखें और गुरू जैसे रियाज करने के बारे में बताएं ठीक वयसे ही रियाज कीजिएगा इससे आपका गला खराब नहीं होगा तो दोस्तों इस तरह के और भी सिंगिंग से जुड़े इंट्रेस्टिंग बात जाने के लिए हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड वीडियो को लाइक करना ना भूले